दोस्तों इस वीडियो को इसलिए देखना कि जो costing engineer होता है उसको क्या-क्या skill आने चाहिए या किसी quality engineer को क्या-क्या skill आने चाहिए किसी execution engineer को क्या-क्या skill आने चाहिए ये सब चीजें इस वीडियो में बात करने वालों जो CMTI आपके लिए लेके आया है हिंदी में इस बार रहेगा course और MSP का course लेते हो तो billing course आपको free में मिलेगा इसके बारे में थोड़ी बात कर लेता हूँ उसके बाद हम actual topic जो आज का हमारा है कि जो skill में आपको बताने वाला हूँ क्या-क्या skill आने चाहिए आपको वो में बात करूँगा अगर हम बात करें तो आपके लिए CMTI app में project management का एक MSP का course है क्योंकि अगर हम बात करें 428 infrastructure project है जिनकी cost अवर टर्रॉक्स कितना 4.98 trillion और इतना बड़ा project है उसको संबालने के लिए planning की जरूरत परती है और इस समय इंडस्ट्री में planning engineer की बहुत ज़ादा डिमाड है और अगर हम बात करें सामने आप देख रहे हो SG अशोक कुमार जी है लेकिन जो CMTI के experts हैं वो train कर रहे हैं कि इनको project management सिखा रहे हैं कोई भी leading organization है हम नाम नहीं लेंगे Tata Group हो गया यहां L&T हो गया उनके engineers को skills दिये जारे हैं मतलब skills है उनके पास लेकिन कुछ नहीं नहीं चीज़े होती है तो नए software है वो सिखाए जाती है CMTI उसमें help कर रहा है क्योंकि इनके tie apps हैं MOUs हैं companies के साथ तो यह आपके पास MOCA है project management सीखो और बड़ी MNC companies में काम करो जैसे होगे JLL हो गई L&T हो गई, HCC हो गई, Prestige हो गई, काफी बड़ी-बड़ी company हैं फिर हम बात करते हैं कोई भी project होता है 5 stages रहती है उसकी project management की 5 process group रहता है तो सबसे पहले initiating होती है, कोई भी काम है उसको start किया जाता है, उसमें planning engineer की जरूरत परती है फिर planning होती है उस चीज की, फिर उस चीज को execute किया जाता है, फिर monitoring और controlling किया जाता है और वो काम complete हो जाता है यह पूरा planning का process रहता है, और यह सब चीजें आपको आनी चाहिए, मतलब scope काफी ज़्यादा है और as a planning engineer आपको आना चाहिए MSP, क्योंकि कोई भी काम है, builder से लेके बड़ी companies में MSP हो गया, प्रेमर वीर हो गया दोनों सीखे जाते हैं, सिखाए जाते हैं, और एक skill क्या क्या चाहिए होती है किसी planning engineer को अब ही हम आते हैं अपने actual topic पे, सबसे पहले उसको समझे होनी चाहिए पूरे project की construction के बारे में फिर scope क्या work का, sequence क्या है construction का, project का planning और schedule के बारे में मतलब time की planning, फिर resource की planning, cost की planning, इसमें आगे time की planning में master construction जो रहता है, MSP की help से, फिर man, material, machinery, method, यह सब चीज़े, project की costing और budgeting कैसे की जाती है project की monitoring और tracking, time, resource, cost, preparation of micro schedule, जो daily चाहिए, weekly चाहिए, monthly चाहिए, यह सब चीज़े planning engineer को आनी चाहिए, फिर हम बात करते हैं, जो costing engineer होता है, क्योंकि आगर आप MSP course लेते हो, साथ में billing engineer का course, free में मिलने वाला है, costing engineer को आना चाहिए, drawing की reading कैसे की जाती है, जो detail measurement होती है, वो autocad की help से कैसे की जाती है, method of measurement, IS code ने हमें हर चीज की, किसको mm square में करना है, किसी को cubic में करना है, किसी को square foot में करना है, सब चीज़े हैं, वो IS code के help से कैसे करना है, BVS जो होती है, reinforcement की, वो कैसे बनानी है, जो coefficients होते हैं, thumb rule लो, coefficients हो गए, वो हर work के अलग लगोते हैं, वो कैसे होते हैं, BOQ हो गया, specification हो गया, rate analysis हो गया, cost estimation हो गया, ये costing engineer को आना चाहिए, फिर quality engineer को क्या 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 आना चाहिए, quality engineer को आना चाहिए, जो भी quality requirement होगी site पे, उन इंदी में billing का आएगा, बहुत आएंगे, projector quality plan, quantity survey का course आएगा, material quality testing, material को कैसे test करना है, laboratory के जो test होते है, procedure होगे, construction की methodology, projection execution plan, quality के जो checks होते है, quality system होते है, checklist होते है, documentation होती है, ये सब चीजे quality engineer को आना चाहिए, फिर हम बात करते हैं, जो site engineer के लिए क्या क्या required होता है, कितने type क structure है, उनके बारे में पूरा, drawing, reading, execution plan, जो होते है, starts end तक, sequence पूरा construction का, detailed construction schedule उसको पता होना चाहिए, क्या क्या requirement होती है, side space, side logistics, infrastructure, facilities, foundation, columns, lab, इनके बारे में नौलेच होना चाहिए, finishing का नौलेच होना चाहिए, MEP work हो गया, electrical, plumbing work का उसको नौलेच होना चाहिए, PB work जो हो गय pre engineering structure, fabrication, erection, यह सब चीज़ें उसको knowledge होनी चाहिए, यह चीज़ें अगर उसको आती होंगी, तो वो easily आगे बढ़ सकता है, फिर हम बात करते हैं, आपके लिए जो course ले आए था, job ready course है, MSP का course रहेगा, actual price है 3000 का, लेकिन आए 10 coupon में दे रहा हूँ, कितने, 10 coupon CMT, coupon code यूज करन लेगा, तो यह जो आपको course करवा रहे हैं, जो institute है, वो run किया जा रहा है, excellenti के जो managers है, उनके द्वारा किया जा रहा है, और CACM course इनका start होने वाला है, field training, जो 15 September से होगा, 12 हफतों कर रहता है, 4 गंटे daily आपको पढ़ा है, offline वो रहता है, hybrid रहता है, online रहता है, recorded आपको मिल आपको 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 मिलेगी, course से लेके जोग अपडेट, construction news, सब कुछ मिलेगा, MSP को जल्दी जल्दी बावए कर लीजिए, description में लिंक है, दसको उपन है